नमस्कार श्रोताओं, आपका हमारे यूट्यूब चैनल dehati kahani में आप सभी लोगों का मैं हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। मेरे प्यारे श्रोताओं, मेरे प्यारे दर्शक, आज मैं आपको आल्हा खंड काव्य में बताने जा रहा हूं कि जो आल्हा ऊदल के पिता और चाचा थे daksharaj bacharaj, वो कौन थे, उनका जन्म कैसे हुआ था, और आज उन्हीं के बारे में आपको मैं बताने जा रहा हूँ। ध्यान से सुनिए श्रोताओं, अगर मुझसे कोई गलती हो तो अपना बेटा और बच्चा समझकर क्षमा कर देना। आज मैं सीधे आपको ले चलता हूँ आल्हा ऊदल के चाचा और पिता के बारे में बताने जा रहा हूँ। ध्यान से सुनिए श्रोताओं, अपने लोग अपने बच्चों अपनी पत्नियों को साथ में क्यों नहीं ले जाते हैं अधिकतर? क्योंकि वो सवाल करती हैं, जवाब करती हैं, ये क्या है ये क्या नहीं है। अब मैं वो ही आपको बताने जा रहा हूँ, ध्यान से सुनिए दोस्तों। रोजाना की तरह वीडियो शुरू करने से पहले एक बार सभी लोग प्रेम से जयकारा लगा दें। बोलो शीतला माता की जय, बोलो हिंगलाज देवी माता की जय, बोलो शारदा माता की जय, बोलो सभी देवी देवताओं की जय। हे भगवान, हे मेरे प्यारे बंधुओं, मेरे प्यारे श्रोताओं, मेरे प्यारे दर्शक, मैं आप सभी लोगों के लिए नई नई आल्हा खंड काव्य में वीडियो लेकर आता रहूँगा। आप लोग अपना प्यार बनाए रहें रखें और सपोर्ट बनाए रखें। अब सीधे ले चलता हूँ आपको daksharaj और bacharaj की तरफ। आल्हा ऊदल के पिता और चाचा के बारे में थोड़ा सा मैं संक्षेप में आपको बताना जा रहा हूँ। दोस्तों, एक समय की बात है, एक जंगल था। जंगल में वहीं पर महोबा की तरफ जंगल तो पहले जंगल ही जंगल थे, राजा राज किया करते थे। दोस्तों, इतिहास में सिर्फ दो ही युद्धों का जिक्र किया गया था, एक महाभारत का युद्ध, एक पृथ्वीराज चौहान। और युद्ध तो बहुत हुए, लेकिन पृथ्वीराज चौहान और आल्हा ऊदल, इन युद्धों का ज़्यादा जिक्र हुआ है। दोस्तों, भगवान शंकर और माता गौरा एक समय जंगल से निकल रहे थे। भ्रमण करते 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 दोस्तों रास्ते में क्या देखती है माता पार्वती, माता गौरा, कि एक गाय का बछड़ा और एक सिंह दोनों मृत अवस्था में पड़े हुए हैं।
जो गाय का बच्चा है, गाय का बछड़ा है और सिंह शेर का बच्चा है, दोनों मृत अवस्था में पड़े हुए हैं। अब पार्वती माता गौरा भगवान शंकर से कहती हैं, शंकर भगवान, हे स्वामी, मुझे एक बात बताओ, बताने का कष्ट करो कि जो बात हम मैं पूछ रहा हूँ, पूछ रही हूँ, मुझे बताने का कष्ट करो। हे मेरे स्वामी। भगवान भोले कहते हैं, बताइए देवी, क्या पूछ रही हूँ कि ये बछड़ा मृत अवस्था में पड़ा है, ये शेर मृत अवस्था में पड़ा है, क्या बछड़ा शेर को मार सकता है? नहीं मार सकता है। शेर बछड़ा को मार सकता है। इसके पीछे का क्या कारण है, इसके पीछे का क्या रहस्य है, ये मुझे बताइए। दोस्तों, कौन कह रहा है? माता पार्वती अपनी स्वामी भगवान शिव शंकर से पूछ रही हैं, मुझे इसका कारण बताइए, इसका रहस्य बताइए कि सिंह बछड़ा को मार सकता है, बछड़ा शंकर को, बछड़ा सिंह को नहीं मार सकता है, शेर बछड़ा को मार सकता है। शंकर कहते हैं, भगवान शिव भोले, पार्वती तुम क्यों चक्कर में पड़ी हो? ये तो दुनिया की रीत है, जिसने जन्म लिया उसको मरना ही है। दोस्तों, इसीलिए लोग कहते हैं पत्नियां अपनी साथ में जल्दी नहीं ले जाते हैं, क्योंकि वो बात पे बात, सवाल पे सवाल करती रहती हैं। दोस्तों, जब पार्वती जिद करने लगती हैं तब भगवान से कहती हैं, प्रभु इनको जिंदा करो। भगवान कहते हैं मत करो। तभी दोस्तों भगवान शिव शंकर पार्वती से कहते हैं, ये इस योनि में जिंदा नहीं हो सकते हैं, ये मनुष्य योनि में जिंदा होंगे। तभी पार्वती जिद करती हैं, तुम इन्हें कैसे भी करके इन्हें जिंदा करो। तब भगवान शिव शंकर उनके मुख में अमृत डालते हैं। अमृत डालकर वो राम राम करके दोनों उठ जाते हैं। तो जो daksharaj था, जो शेर था, उसका नाम daksharaj रखा भगवान शिव ने। जो बछड़ा था उसका नाम bacharaj रखा। जब ये बात भगवान शिव शंकर ने, वो लोग राम राम भगवान का नाम करते हुए उठ गए। भगवान से कहा, हे प्रभु, आपने मुझे क्यों प्रकट किया है, बताइए। तो भगवान कहते हैं उनसे, daksharaj bacharaj से, कि महाभारत का युद्ध हुआ था, जो उनके युद्ध करना बाकी रह गया था, लड़ाइयाँ बाकी रह गई थी, उनकी अधूरी रह गई थी लड़ाई, वो इस समय पृथ्वी लोक पर वीर योद्धा जन्म ले रहे हैं। आपको भी उसमें पात्र निभाना है। आप जाइए, daksharaj bacharaj दोनों लोग जाइए, आपकी शादी होगी दिवला से और आपके आल्हा जैसा महान बेटा होगा।
वो आपके नाम रोशन करेगा। दोस्तों, ये बात भगवान शिव की सुनते हैं, daksharaj bacharaj चल देते हैं। उसी daksharaj दोस्तों राजा परमाल के यहाँ सेनापति बनता है और फिर आल्हा का जन्म होता है। वहीं मांडवगढ़ का जो करिंगा राय था वो daksharaj का सिर काट कर अपने daksharaj bacharaj का सिर काट कर अपने पीपल के पेड़ पर लटका देता है। वो ही आल्हा ऊदल उसका बदला लेते हैं। दोस्तों, ये थे daksharaj bacharaj की छोटी सी कहानी। आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। daksharaj bacharaj दोस्तों आपको बता दें, जो bacharaj थे वो गऊ का बछड़ा थे, गाय का, और जो daksharaj था वो शेर था। यही दोस्तों कहानी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। प्रेम से बोलो शीतला माता की जय, शारदा माता की जय, मेहर वाली माता की जय, सरस्वती माता की जय। जय हिंद, वंदे मातरम।